आप सभी का बाला की रसोई यूटूब चैनल पर स्वागत है आज हम नवरात्रे स्पेशल थाली तियार करेंगे तो आए नवरात्रे स्पेशल थाली तियार करते हैं सबसे पहले हम नाएगे साबुदाने की खिचड़ी यह हमारे पास एक कटोरी साबुदाना है इसको हमने विगो लिया था यह वाली हमने छोटी कटोरी साबुदाना लिया है और यह विगोने के बाद डबल हो गया है और यह एक टमाटर लिया है इसको हमने बारी कट कर लिया काली मिर्च चमच लिया है और एक हरी मिर्च ली है इसको गड़ी पत्ता लिया है तो आए श्टार्ट करते हैं ऐस पर एक सोस फेन रख दिया है इसमें एक चमच देशी गी डालूंगी आप चाहे ओएल का भी प्रियोग कर सकते हैं अधे हमारा गी गरम हो चुका है सबसे पह मुम्फिल बुनने लगी है अब मैं इनको पटोरी में निकाल लूँगे अब मैं इसमें यह जीरा डाल दूँगे और जीरा डाल दूँगे अब मैं आखिवारी में रखुआए निकाल दूँगे अखिवारी में इसमें के निकाल दूँगे अखिवा को जाएंगे यह आलो मेरे फ्राइब हो चुके हैं आलो को मैं एक चाड़ में कर देती हूं और एक चाड़ में मैं किमाटर डाल दूंगी और अब मैं इसमें यह नमा और काली मिक और हरी मिक्षिस के अंगर एड़ दूंगी अब मैं इंते अलो के साथ ही मिक्षिक कर दूंगी अब मैं इसमें एक साबू दाना एड़ कर दूंगी यह मैंने शाबू दाना एक गुंते का लेजी दिगो दियागा और इसमें अब से गुंगी और साथ ही मिक्षिक में दूंगी अब मैं इसमें थोड़ा सा दन्या डाल दूंगी और इसमें एक से गुंत के लिए ऐसे भी दूंगी और साथ ही मिक्षिक में दूंगी यह हमारी साबू दाने की तोड़ी बनकर तियार हो चुकी है अब हम एक चैड में रख देंगे पकोड़े बनाएंगे यह हमने एक आलू लिया है इसको हमने इस परकार से बरी कट कर लिया है और यह हमने कुट्टू का आटा लिया है एक कटोरी और हरा धनिया और यह कुछ हमने मसाले लिये हैं नमक, स्वादे नुसार, जीरा, चुथाई चमच, एक हरी मिर्च काट कर लिया है और काली मिर्च लिया है तो आइए स्टार्ट करते हैं यह हमने एक बाउल लिया है बाउल में हमने कुट्टू काटा डाल दिया है एक सैड में ओईल गरम होने के लिए रख दिया है हमारा ओईल गरम होता है तब तक हम कुट्टू के आटे के पकोड़े की तियारी कर लेते हैं अब हम इसमें यह मसाले भी आड़ कर देते हैं पानी के मदद से पेश्ट तियार कर लेंगे हम इसका इसे हमें पकोड़े का घोल तियार करना है ना ज्यादा गाड़ा और ना ज्यादा पतला इसे हमें मीडियम ही रखना है और यह हमारा पेश्ट तियार हो चुका है गुल के और यह मैं इसमें हरा धनिया एड़ कर दूँगे यह हमारा पेश्ट तियार हो चुका है और इधर हमारा गरम हो चुका है एक एक करके इस पेश्ट के अंदर अलू को डिप करूंगी पकोड़ा फ्राई कर लेंगी मैं इसी पकार से मैं अपने पकोड़े फ्राई कर तियार कर लेंगी अब हम इन पकोड़ों की शाइड चुंच कर लेंगे यह हमारे पकोड़े भी बनकर तियार हो चुके हैं इन्हें भी मैं एक प्लेर में निकाल लूँगी तो कितने अच्छे से हमारे पकोड़े बने हैं दोनों सैड से सिख गे हैं बढ़िया से और मैं इसे प्लेर में सब कर लूँगी यह वाले पकोड़े भी हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं गैस को में बंद कर दूँगी और यह पकोड़ों को भी निकाल दूँगी यह हमारे पकोड़े बनकर तियार हो चुके हैं अब मैं इन पकोड़ों को भी एक सेड में रख दूँगी अब हम बनाएंगे चट प blanc नेजा धी ऑचली थी अब मैं इसमें डाल दूंगी और साथ ही मैं आधे निम्भुकारशी बिटाल दूंगी इसके अंदर लमग डाल तोड़ा सा पानी डाल दूंगे गूट के आसपास और अब मैं इसको ग्रेंड कर लूँगी इधर ये हमारी चटनी पिसकर तियार हो चुकी है अब मैं इसे कटोरी में निकाल लूँगी अब बनाएंगे हम फ्रूट क्रीम ये मैंने मलाई से फ्रूट क्रीम बनाऊंगी ये मैंने मलाई ली है ये लगबग एक कटोरी के आसपास ली है इसको मैं थोड़ा सा बीट कर लूँगी ये हमारी मलाई अच्छे से बीट हो चुकी है और मैं इसमें थोड़ी सी इलाईची पोड़ा डाल दूँगी और एक चम्मच के आसपास मैं इसमें बूरा डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ये मैंने कुछ फ्रूट लिये हैं अनार, ग्रेप्स, बनाना और एपल आप अपने अकॉर्डिंग फ्रूट ले सकते हो और अब मैं इसमें ये फ्रूट एड़ कर दूँगी सारे अब मैं इसमें ये अनार के दाने डाल रखती हूँ रूट क्रीम बनकर रड़ी हो चुकी है इसे भी मैं एक सेड में रख दूँगी मैंने ये फ्रूट के लिए रखी है मैं चटनी रखूँगी और पकोड़े रखूँगी ये कुट्टू को याटे के और मैंने साबुदाने की खिचुड़ी भी रख दिये इसमें ये हमारी नवरात्रे की वर्त की थाली तियार हो चुकी है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद